आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार लेकर वादे तक हर मौरा बड़ी सावधानी से इस रण में बिठाय अग्या था शेय और मात का बड़ा खेल भी इस रण में खेला गया लेकिन किसके हिस्से में जीत होगी और किसके हिस्से में हार इसका फैसला तो 10 मार्च को होगा चिनावों के दौरान यूपी, गोवा, उत्राखंड, मडिपूर, पंजाब में चिनाव हुए और सभी जगों के मुख्यमंत्री ने वोट डालने के साथ ही प्रचंड जीत का दावा किया तो चलिए दिखाते हैं इन पांचों जगा के सीयम ने प्रचंड जीत का दावा करने के साथ ही और क्या कुछ कहा है देखिए प्राइम टीवी की एक खास रपोर्ट बात अगर यूपी की करे तो यहां साथ चर्णों में मतदान हुआ जिसके छटे चर्ण यानि की तीन मार्ज को सूबे के सीयम योगी की भी अगनी परीक्षा हुई जब जन्ता ने योगी की किसमत का फैसला इवियम में कैद किया इस दौरान सीयम योगी ने पहले मतदान और फिल्जलपान के मंत्र का पालन करते हुए गोरफनात के प्रात्मिक विद्याले कन्या इंग्लिश के बूट संख्या दोसर उन्चास पर पहुँचकर अपने मताधिकार का प्रयोग किया सुब़ साथ बजे से ही बूट पर पहुँचे मुख्य मंत्री अपने बूट के पहले वोटर भी बने मतदान करने के बाद उन्होंने मीडिया से बात चीत करते हुए इस चुनावों में बीजेपी की प्रचंड जीत का दावा करते हुए और क्या कुछ कहा चलिए आपको सुनाते हैं मुझे प्रसंता है कि उत्तरप्रदेश के मतदाताओं ने 2022 के सामाने निर्वाचन में बड़े उत्सा के साथ वे लोग भाग ले रहे हैं पांच चरणों के चुनाओं ने इस बात को साबित भी किया है और आज चटे चरण का मतदान है मैं पिस्वास के साथ कह सकता हूँ ये पांच चरणों का जो रुजहान है भारतिय जंता पार्टी विधान मत्री मोदी जी के मार्क दर्शन और नित्रितों में कूण बहुमत से काफी आगे वर्तमान में चल लई है आज चटे चरण का जो चुनाओं है इसमें जोरदार छक्के लगेंगे और भारतिय जंता पार्टी पौने 300-300 के लक्से को प्राप्त करने के उरग्रसर होगी पंजाब की 117 सदस्य विधान सबा सीटों के लिए पंजाब में दलितों की जादा संख्या है जन संख्या और आदी से जादा सीटों पर प्रभाव होने की वज़े से ही कौनग्रस ने चरंजीत सिंग चन्नी पर दाफ खेला है पहले जब क्याप्टन को हटाना पड़ा तो चन्नी को मुख्यमंत्री बनाया जो पंजाब के पहले दलित मुख्यमंत्री बने फिर जब चुनाबों के दरान मुख्यमंत्री गोशित करने की बारी आई तो कॉंग्रेस ने चरंजीत सिंग चन्नी पर ही दाव खेला और इसके पीछे दलित वोटों को ही वज़ा बताये जा रहा है कुल मिलाकर बीजेपी, कॉंग्रेस, शिरोमणी अकाली दल, आमादमी पार्टी सभी की कोशिशे है कि इस बार पंजाव चुनाव में दलित वोटों का साथ मिले क्योंकि सियासी बीजगडित में तो ये तै है कि जिस भी पार्टी को दलितों का साथ मिला है उसी के सिर्थ सत्ता का ताज सचता है वहें मतदान के दौरान चन्नी ने भी मतदान सल पहुंच कर अपने मताधिकार का इस्तेमाल किया है देखे आज मैं जाला तर अपने छेतर चमकौर साह बें रहा हूं या पदा और की खबराती रही है दो छेतर से मैं आलेक्शन लट रहा हूं जहां से मुझे कहा जा रहा रहा है कि अब उसके बात ही कुछ कह पाएंगे कितनी सीटें कौन जीत रहा है और कितनी बड़ी मज़ादी से हम जीत रहें हैं या क्या स्टिती है इसके बारे में ुब कोई टिपनी नहीं कर सकता क्योंकि मेरे पास पूरी फीडबैक नहीं है हाँ ये है कि अच्छा उत्षा देखनों को हर तरफ कॉंग्रेस के हक में मिला है जब यूपी में दूसरे चरण के चुनाव चल रहे थे तो उस वक्त गोवा में भी चुनाव चल रहे थे गोवा की 40 विधान सभा सीटों के लिए 14 फरवरी को मतदान हुआ गोवा की 40 विधान सभा सीटों पर 78.9 पीसद वोटिंग हुई प्रमोट सावन इस वक्त गोवा की मुख्य मंत्री है मुख्यमंत्री प्रमोट सावन बीजेपी की टिकेट पर वेलिम विधानसवा सीट से चुनावी रंभूवी में उत्रे है पेशे से आयुर्वेधिक चिकित सक प्रमोट सावन 2017 में विधानसवा सदस निर्वाचित हुए थे इस भार भी सिंक्वेलिम में सीम प्रमोट सावन की प्रतिष्ठा दाव पर लगी है यही वज़ा है कि वो खुद मददान स्थर पर पहुँच कर उन्होंने अपने मताधिकार का इस्तिमाल करते हुई क्या कुछ कहा शरी आपको सुनाते हैं मैं सभी गोवा के लोगों को आवान करता हूँ कि बड़ी मातरा से वो बाहर आ जाए और ओटिंग करें सब के लिए मैं इतना ही कहूंगा कि बारती जन्ता पार्टी ने जो दस साल से काम किया है किसी भी प्रदेश की सत्ता पर काबिज होने के लिए सभी दल तमाम तरह के हतकंडे अपनाते हैं कोई अपनी उपलब्धियों के जरिये तो कोई आरोप प्रत्यारोप के जरिये अपना जनाधार बढ़ाना चाहता है कुछ ऐसा ही इन चुनावों के दौरान भी देखने को मिला बात अगर उत्राखंड की की जाए तो उत्राखंड में 14 फरवरी को वोट डाले गए सियम पुशकर सिंग धामी ने नगरा तराई के आदर्श विद्यालय बूत पर पहुँच कर अपना मद्दान दिया इस दौरान उनों ने कहा कि लोकतंत्र के इस महापर्व में जनता ने खुलकर भाच्पा को समर्थन दिया है जनता के इसी विश्वास ने मुझे काम करने की और उड़ जदी है और जनता ने प्रदेश में हुए विकास कार्यों को देखकर ही इस बार अपना मत दिया है इस बार उत्राखंड की जनता सारे मिठक तोड़कर इतिहास रचने जा रही है आगे सीयम ने जीत का दावा करते हुए मतदान के बाहर मीडिया से क्या कुछ कहाँ चलिए आपको सुनाते हैं एकजीट पोल आये है और अधिकास एकजीट पोलों ने उत्राखंड में भारती जनता पार्टी की सरकार दिखाई है लेकिन मैं ऐसा मानता हूँ कि जितने भी एकजीट पोल आये है जो नंबर आये है वो नंबर कम है और जिस दिन हमारा रिजल्ट आएगा दस मार्च को ये काफी ज्यादा संख्या होगी और हमारी परचंड बहुमत की सरकार बनेगी इसको लेकर मैं आस्वस्त हूँ मनिपुर में कॉंग्रस का हमेशा से दब दबा रहा है साल 2017 के विधान सबा चुनावों में भी कॉंग्रस के हिस्से सबसे ज़ादा सीटे आई थी 60 विधान सबा वाले मरीपुर में कॉंग्रस ने 28 सीटे हासल की थी और 21 सीटे भारतिय जनतापाटी के खाते में आई थी मरीपुर की सियासत में मताई समुदाय का दब दबा रहा है मरीपूर में कुल साथ विधान समबा सीटे हैं 20 सीटे पहाडी लाकों में पढ़ती हैं और 40 सीटे घाटी लाकों में लेकिन राज में बीजेपी अब एक ताकतवर फैक्टर बन चुकी है और सक्ता में भी है दुबारा मरीपूर में सक्ता पर काबिज होने के लिए भाच्पा ने इस चुनावों में भी एडी से लेकर चोटी तक का अपना पूरा जोड लगा दिया था वह इस बार मतदान के पूर मणीपूर के सीम ने क्या कुछ कहा चौर ये वो भी आपको सुनाते हैं अभी आपने सुना के पांच राज्यों में जहां इस बार वोट डाले गए हैं वहा की सीम ने मतदान के बाद इस बार भी प्रचंड जीत का दावा किया लेकिन ये तो आने वाली दस मार्च को ही पता चलेगा कि आखिर किसने दोबारा जीत का ताज पहना और किसके सिर से जीत का ताज उत्रा प्राइम टीवे के लिए मुसकान अजमानी की रिपोर्ट दोहराता है या फिर इस बार कुछ अलग देखने को मिलता है ये 10 तारिक को पता चलेगा तब तक हर जुनावी अप्टेट के लिए देखते रहें प्राइम टीवी